स्मृति ईरानी जी का चाल, चरित्र और चेहरा पूरा दुनिया, पूरा हिंदुस्तान जानता है कि वो अपनी सहेली के पति, जो सहेली उनको बुरे वक्त में काम दी, उसी का घर बसा बसाया घर उन्होंने तोड़ दिया।
हम्म।
बोलना था स्मृति ईरानी जी को तो महिला बाल विकास मंत्री हैं, मणिपुर के मुद्दे पे बोलती। जिस तरीके से दो माँ बेटी को अपमानित किया गया, जिस तरीके से परेड कराया गया, पुरुषों द्वारा उनके साथ अभद्रता की गई, उस पर बोलना चाहिए था ना।
हम्म।
देश की जनता राहुल जी के साथ है। जो होना था इन लोगों ने राहुल जी के प्रतिष्ठा को मान सम्मान के साथ बहुत खिलवाड़ कर लिया, लेकिन राहुल जी ने पदयात्रा करके ये साबित कर दिया कि मैं उसी परिवार का अंश हूँ।
नमस्कार, मेरा नाम अविनाश और आप Bihar InShots देख रहे हैं। राहुल गांधी की सांसदी लौटे, उसके बाद संसद में राहुल गांधी खूब गरज रहे हैं। उसके बाद एक खबर सामने निकल कर आती है, उसके बाद देश और बिहार की राजनीति भी काफ़ी तेज होती है। इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस की महिला विधायक pratima das हैं। स्मृति ईरानी जो बीजेपी की मंत्री हैं, उनके साथ तमाम जो सांसद हैं राहुल गांधी को लेकर आरोप लगा रही हैं फ्लाइंग किस मामले को लेकर और कंप्लेन किया है, कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। कैसे देख रहे हैं प्रतिमा जी?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि एक कहावत है, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत तीन देखी तैसी। स्मृति ईरानी जी का चाल, चरित्र और चेहरा पूरा दुनिया, पूरा हिंदुस्तान जानता है कि वो अपनी सहेली के पति, जो सहेली उनको बुरे वक्त में काम दी, उसी का घर बसा बसाया घर उन्होंने तोड़ दिया।
हम्म।
रही बात राहुल जी के, तो राहुल जी के बारे में पूरा हिंदुस्तान जानता है कि उन्होंने, उनका तो पैगाम है और उन्होंने खुलेआम कहा है कि मैं नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान खोलने चला हूँ।
हम्म।
तो इनके इस बयान से, उनकी लोकप्रियता से, उनके पदयात्रा से पूरा बीजेपी और बीजेपी के उनके स्मृति जी के आका घबराए हुए हैं।
हम्म।
2024 को देख करके घबराए हुए हैं। बोलना था स्मृति ईरानी जी को तो महिला बाल विकास मंत्री हैं, मणिपुर के मुद्दे पे बोलती। जिस तरीके से दो माँ बेटी को अपमानित किया गया, जिस तरीके से परेड कराया गया, पुरुषों द्वारा उनके साथ अभद्रता की गई, उस पर बोलना चाहिए था ना।
हम्म।
बीजेपी के एमपी लोग जो राहुल जी के खिलाफ कंप्लेन की हैं, कंप्लेन करना चाहिए था मणिपुर के सीएम के खिलाफ, जिनके नेतृत्व में वहाँ की सरकार चली, जो बीजेपी की सरकार है, और वहाँ पे दो समुदाय में आज भी वहाँ पर शांति बहाल नहीं हुई है।
हम्म।
वहाँ की महिलाएं दर्द से कराह रही हैं, वहाँ की बेटियाँ इंसाफ मांग रही हैं, उस पर बोलना चाहिए।
हम्म।
तो ये लोग राहुल जी पे बोल रहे हैं। अब राहुल जी पर कोई आरोप प्रत्यारोप की कोई मानने वाला नहीं है। देश की जनता राहुल जी के साथ है। जो होना था इन लोगों ने राहुल जी के प्रतिष्ठा को मान सम्मान के साथ बहुत खिलवाड़ कर लिया, लेकिन राहुल जी ने पदयात्रा करके ये साबित कर दिया कि मैं उसी परिवार का अंश हूँ जो परिवार के लोग, उनकी दादी और उनके पिताजी इस देश की एकता और अखंडता के लिए अपने प्राणों की आहुति दिया है। राहुल जी ने अपनी सुरक्षा का ख्याल ना रखते हुए देश की एकता और अखंडता के लिए हम आप कन्याकुमारी से कश्मीर तक पाँच हज़ार किलोमीटर का उन्होंने पदयात्रा किया और हर व्यक्ति को गले लगाया। एक साल की बच्ची को भी उन्होंने गले लगाया, सत्तर साल की महिला को भी उन्होंने गले लगाया।
लेकिन लेकिन स्पीकर को शिकायत दर्ज हुआ है और कहा जा रहा है कि सदन में किसी भी नेता के द्वारा इस तरीके का अमर्यादित व्यवहार करना, उस पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं ना।
तो क्या कोई फुटेज है, कोई वीडियो फुटेज है? उनकी तो सांसद श्रीमती हेमा मालिनी जी सब बाहर मीडिया पूछा तो बोली कि मुझे तो पता ही नहीं, लेकिन बेचारी क्या करे, टिकट का सवाल है, मोदी मेड नेता हैं तो उनको साइन करके कंप्लेन दर्ज करना था।
हम्म। हम्म।
और सदन में बीस मात्र महिला एमपी थी, उसके अलावे पक्ष विपक्ष में भी महिला थी, उसके अलावे पुरुष थे, उसके अलावे स्पीकर साहब थे, तो फिर उनके उन्होंने उनका आचरण कैसे गलत हो गया?
हम्म। हम्म।
ये हर समय राहुल जी को टारगेट करना और उनको दोष साबित करना। अब तो माननीय उच्च न्यायालय ने भी राहुल जी को दोष मुक्त कर दिया। अब तो इन लोग को शर्म आनी चाहिए। ये लोग जितना ऊपर मुँह करके थूकेंगे उतना ही मुँह इनका गंदा होगा।
हम्म। चिराग पासवान ने भी कहा है कि इस तरीके का अमर्यादित व्यवहार सदन में पार्टी के किसी प्रमुख नेता के द्वारा बिल्कुल शोभनीय नहीं है और इस पे चर्चा होना चाहिए।
देखिए राहुल जी चर्चा हो नहीं, चिराग पासवान क्या बोलेंगे?
चिराग चिराग पासवान।
चिराग पासवान को बोलने के लिए कुछ है? उनके मुंह में उनको काठ मार गया था जब मणिपुर में लड़की लोग के साथ अभद्रता हुई, जब अभी बेगूसराय में एक बीजेपी के नेता द्वारा एक लड़की को मार करके गाड़ दिया गया, उस पर वो क्यों नहीं बोलते हैं? चिराग पासवान अपना गठबंधन बचाने के लिए कुछ भी अनाप शनाप बोलने बोलते, तब मणिपुर क्यों नहीं जा रहे हैं? मणिपुर जाएं, मणिपुर जा कर के देखे, राहुल जी तो गए मणिपुर, एनडीए का डेलीगेशन क्यों नहीं गया?
हम्म।
इंडिया का डेलीगेशन तो गया। देखा कि कैसे वहाँ पे लोग अब समस्याओं से रूबरू हो रहे हैं, कितना रूबरू हुए, कितना लोग वहाँ पर प्रताड़ित हो रहे हैं, कितनी किस तरह की समस्या वहाँ पर लोग झेल रहे हैं।
हम्म।
तो चिराग पासवान अपना गठबंधन में बने रहने के लिए कुछ भी बकते रहते।
एक आखिरी सवाल लेंगे प्रतिमा जी। अ, Samrat Choudhary जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो ये कह रहे हैं कि जो राहुल गांधी का जो सांसद लौटा है उसके बाद नीतीश कुमार जो हैं लटक गए हैं, लटके हुए नेता हैं।
<laughs> देखिए चिराग यही Samrat Chaudhary जी बहुत भले आदमी हैं, आदमी बुरे नहीं हैं।
Samrat Choudhary.
माननीय नीतीश कुमार जी के स्कूल के Student भी हैं, चूँकि उनके मंत्रालय में मंत्री भी थे, लेकिन बेचारे क्या करें, जिस पार्टी में हैं वो नहीं इस तरह का बयान देंगे तो कल ही उनको अध्यक्ष से हटा देगा, दूसरे को बना देगा।
हम्म। हम्म।
चुनाव आ रहा है तो हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। छः महीना कहिए कि दम धरिए, पता चल जाएगा कि अंदर रहिएगा कि बाहर जाइएगा।
चलिए, तो ये हमारे साथ बात कर रही थी कांग्रेस की महिला विधायक pratima das, जिन्होंने साफ तौर पे बताया जिस तरीके से राहुल गांधी को लेकर अब सवाल जो है खड़ा हो रहा है। स्मृति ईरानी सहित 22 महिला सांसद जो है स्पीकर को कंप्लेन किया फ्लाइंग किस को लेकर। उन्होंने साफ तौर पे बताया कि जो स्मृति ईरानी है वो खुद उनका अपने करेक्टर को देख के वो अपने सहेली के हस्बैंड से ही जो है जिस तरीके से उन्होंने बात कहा, शादी कर ली, तो वहीं साफ तौर पे राहुल गांधी को लेकर भी और बीजेपी के बड़े नेताओं को भी खूब घेर रही हैं। वहीं जिस तरीके Samrat Choudhary ने, ने जो बयान दिया, उन्होंने साफ तौर पर बताया कि नीतीश कुमार के छात्र हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देखें, जरूर सब्सक्राइब करिएगा, हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।